अरण महादीव जय भोलेना तनमस्कार दोस्तों आप सभी का श्रगत है धर्म ग्यान के मार्ग में आज हम बात करेंगे कुम्बरासी वालों के लिए 31 मार्च 2024 कैसा रहने वाला है चारो दिशा से आपको मिलेगा लाभ ही लाभ कटने वाले हैं सारे दुख इस महीने की सच्चाई हरायं कर देगी कहां आपको सवधान रहना चाहिए क्या आपको लाभ मिलेगा और क्या उपाय करना चाहिए अपने भविष्ट में आगे बढ़ने के लिए जिससे कि आपको कोई परेशानियों का सामना करना ना पड़े और आपका काम बनता चला जाए तो ऐसे ही वीडियो देखने के लिए अगर अभी तक आप लोग चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हैं तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंड बॉक्स में हरार महादिव जय भोलेना जरूर लिखी गए इनकी किर्पा पाने के लिए कुम्भरासी में जन्में जातकों के लिए मार्च दोहजर चोविस औस रूप से भलदाई रहने वाला है विदेश यात्रा के प्रबल योग बनेंगे जिससे आपके उपर खर्च की तलवार लटकी रहने की आसंका है आप प्रेम संबंधों में मधूरता के चलते खुल कर खर्च करेंगे और अत्याधिक वासनात्मक विचार के कारण सरीरिक समस्याएं भी सामने आ सकती है किसी बात को लेकर मानहानी न हो इसका भी आपको ध्यान रखना होगा धनलाब होने के योग भी बनेंगे भाई बहनों का सहयोग भी मिलेगा आपके प्रेम संबंद मधूर रहेंगे जबकि बैवाहिक जीओर में कुछ समस्याएं आ सकती है करियर की दिरिष्टी कोर से यह महीना आउसत रहेगा मासिक रासी फल 2024 के अनुसार करियर की दिरिष्टी कोर से महीने की सुरुवात दसम भाव के शौमी मंगल महराज दसम भाव में उच्छ रासी गथो कर रहेंगे जिसके कारण आपको बीदेश जाने का मौका मिल सकता है काम के सिलसीले में लंबी यातराएं करने से आपको लाब होगा आप काफी ब्यास्त भी रहेंगे कुछ खर्च भी होंगे लेकिन आप अपने काम में मजबूती से डटे रहेंगे और आपके यही काबलियत आपको दूसरे लोगों से आगे रखेंगे इससे आपको कारे छेतर में सफलता प्राब्द होगी बैपार कर रहे जातकों के लिए महीने की सुरुवात अच्छा रहेगा सब्तम भाव के श्वामी शुर्य महराज सब्तम भाव पर पुर्ण दिरिष्टी डालेंगे जिससे बैपार को लाब होगा पिदेशी और सरकारी छेतर से आपको लाब होने के प्रबल योग बनेंगे हलाकि सनी के साथ सुर्य का होना बीच बीच में कुछ अरचने भी पैदा करेगा इसके बाद शुर्य दूइतिय भाव में चले जाएंगे जहां पहले से ही राहु बिरजमान है और मंगल सनी के साथ संयूक्त होकर आपके सब्तम भाव को देखेंगे जिससे बेवसाहें में कुछ समस्याएं आएंगी बेवसाहिक साज़ेदारी से शम्मंद पिगड़ सकते हैं इसलिए थोड़ी सवधानी रखें और इस महीने कोई बड़ा निर्णाय लेने से आप बचें आर्थिक द्रिष्टिकों यदि आपकी आर्थिक इस्दिती को देखें तो महीने की सुर्वात में ही सुक्र और मंगल एक साथ द्वादस भाव में विराजमान होंगे जिसके परिणाम सोरूप आपके खर्च भूच जादा हो सकते हैं आप दिल खोल कर अपनी खुशी से खर्च करेंगे और दोनों हाथों से धन लुटाएंगे इससे आपको आर्थिक संकट का सामना करना पड़ सकता है आपको विदेश जाने में भी सभलता मिल सकती है इसलिए विदेश यात्रा पर भी अच्छा धन खर्च हो सकता है आपको धन का सद उपयोग करने पर ध्यान देना चाहिए राहु का दूसरे भाव पर प्रभाव होने से धन संचैन करने में भी कुछ समस्याएं आ सकती है और आपका धन बीना किसी वज़ा के ब्याय हो सकता है इस महीने आमदनी कम और खर्चा अधिक रह सकता है जिस पर आपको ध्यान देना होगा हाला कि देव गुरु ब्रहस पती एक आदत भाव को तथा सब्तम भाव को देखेंगे जिससे बैपार से और नीजी परियासों से आपको धन लाव होगा बस आपको अपने खर्चो को नियंतरन में रखना होगा तभी आप अच्छी आर्थिक इस्तिती देख पाएंगे अन्याथा आपका संघर्स बढ़ेगा इसलिए आपको सवधान रहना है अपने खर्चो पर नियंतरन रखना है अगर आप अपने खर्चो पर नियंतरन करके रखेंगे तो आप और आगे बढ़ेंगे मासिक रासी फल 2024 कहता है कि यह महिना स्वास्त के द्रिश्टी कोण से सुर्वात में कुछ कमजोर रह सकता है मंगल और सुक्र के द्वादस भाव में और दोइतिय भाव में राहू की उपस्तिती होने के कारण स्वास्त में कुछ गिरावट आ सकती है आपकी रासी के स्वामी सनी महराज अस्त अवस्था में रहेंगे और उनके साथ सुरी और बुद्ध भी इस्तित होंगे जिसके कारण स्वास्त में गड़बड़ी हो सकती है आपको तेज बुखार, सीर दर्द या बदन दर्द या जोडों में दर्द की सिकायत हो सकती है 18 मार्च से सनी अपनी अस्त और ब्यवस्था समापत कर देंगे और उससे पुर्व ही 14 मार्च को सुर मीन रासी में चले जाएंगे इससे आपको स्वास्त में लाब होना शुरू होगा हलाकि मंगल सनी के साथ प्रथम भाव में आ जाएंगे जिससे आपको एनीमिया, अनियमित, रक्त चापका या किसी परकार की चोट लगने की इस्तिती बन सकती है लेकिन इसके बाद आपका स्वास्त धीरे धीरे सुधरने लगेगा यहाँ पर भी थोड़ा सा आपको सवधाने रखनी है यदि आप किसी प्रेम संबंद में हैं, तो महीने की सुरुवात अच्छी रहेगी पंचम भाव के स्वामी बुद्ध महराज आपके ही प्रथम भाव में भी रजमान रहेंगे जिससे आप अपने प्रेम संबंदों को खुल कर सुविकार करेंगे और उन पर बात चित करके आप डेनर यानि कि आप नीडर रहेंगे और अपने प्रेम जीवन को लेकर बहुत ज़्यादा मजबूत महसूस करेंगे आप जिन से प्यार करते हैं, उनसे अपने दिल के बिजार अस्पष्ट रूप से कहेंगे और उनसे विबाह की बात भी कर सकते हैं, हलाकि इसमें कुछ भी लंब हो सकता है लेकिन आपका प्रस्ताव सुविकार हो सकता है विबाही जातकों की बात करें, तो यह महीना उतार चढ़ाव से भरा रहने वाला है सनी सुरे तथा मंगल का संयुक्त प्रभाव आपके सब्तम भाव पर होने के कारण आप और आपके जीवन साथी का स्वास्त बिगड़ सकता है आपसी मन मुटाव हो सकते हैं और अहम का टकराव हो सकता है हलाकि दूसरी तरफ पूरे महीने तीसरे भाव में बैठे देव गुरुब रस्पती की पंचम द्रिष्टी सब्तम भाव पर होने के कारण आपके बैबाहिक जीवन में चल रही समस्याओं के बावजूद भी आपका रिस्ता बीधिवत चलता रहेगा और आप अपने रिस्ते को संभालने में कमे आप भी हो जाएंगे या महीना परिवारिक रूप से औसत रहेगा मासिक रासिफल 2024 की अनुसार दूसरे भाव में राहु बिरजमान होने के कारण आप जो कहेंगे वह करेंगे नहीं अपनी बातों से दूसरे को परवावित करने का परियास करेंगे हाला कि इससे कई बार समस्याओं सुलज भी जाएगी लेकिन बात में बिगड़ भी सकती है अपनी इस आदत पर ध्यान दे चतूर्त भाव के स्वामी सुक्र महराज द्वादस भाव में विरजमान है और साथ तारिकों प्रतम भाव में आ जाएंगे इससे परिवार में आपका कद बढ़ेगा परिवार में आपको सम्मान की नजरों से देखा जाएगा माता और पिता का स्वास्त अनकुल रहेगा अच्छा रहेगा जिससे आपकी चिंताएं कम होंगी भाव बहनों का पूरा सहयोग आपके साथ रहेगा वह हर काम में और हर सुख दुख में आपका साथ देते रहेगे इससे आपको बल मिलेगा और आपका जीवन उनके प्रेम से और भी बेहतर हो जाएगा आपके कामों में उनकी मदद आपको और बढ़िया करने के लिए प्रेरित करेगी क्या उपाय करना चाहिए अपने भविस में आगे बढ़ने के लिए कुम्भरासी वालों को रवी बार के दिन बैल को गुण किलाएं रात को सोते समय अपने सीर के पास तामबे के लोटे में थोड़ा जल रखें और सुबह उठकर उसे किसी लाल फूल वाले पौधे में चढ़ा दें अपने घर वालों के लिए प्रती दिन कुछ रसीला मेठा खाने का परबंद करें और खुद भी साथ में खाएं उत्तम गुणवता वाला ओपल रतने चांदी के यंग उठी में जड़वा कर शुक्रबार के दिन आनामी का उंगली में धारन करें आप सनी देव की पूजा करें सनी मंदिर जाएं हो सके तो वहाँ पर बैठ कर सनी चलीशा का पाठ करें आपके लिए हनुमान जी की पूजा करना भी उत्तम रहेगा तो आप हो सके तो हनुमान मंदिर होकर आएं या अपने घर पर बैठ कर ही हनुमान चलीशा काया पाठ करें अगर ऐसा करते हैं तो आपको हर परिशानी से छुटकारा मिलेगा और आपका काम बनता चला जाएगा उमीद करते हूँ कि यह वीडियो आपको पसंद आएगी अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट बॉक्स में हरार महादेव चैब बोलेना जरूर लिखेगा इनके किर्पप पाने के लिए फिर मिलती हूँ एक नए वीडियो के साथ तब तक के लिए बाई धन्यों